हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। आपको लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, पेपर तीन से संबंधित है, टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। स्वदेशी प्रौद्योगिकी क्या है? हालिया देशज प्रौद्योगिकी की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। यानी स्वदेशी प्रौद्योगिकी के बारे में पूछा गया है तो जो देश में बन रहा हो, देश से संबंधित हो, उसके बारे में चर्चा करनी है। देशज प्रौद्योगिकी है क्या? स्वदेशी या देशज एक ही बात है। इससे आशय ऐसी प्रौद्योगिकी से है जिनका विकास और अनुसंधान अपने देश में किया जाता है। उदाहरण के लिए स्वदेशी निर्मित गाड़ियों और अंतरिक्षयानों के प्रक्षेपण में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी को लिया जा सकता है। देशज प्रौद्योगिकी की उपलब्धियाँ। देशज प्रौद्योगिकी की उपलब्धियों को निम्नलिखित रूप से समझा जा सकता है, जैसे जीव विज्ञान। जीव विज्ञान में ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के विरुद्ध स्टेफाइलोकोकस स्टेफाइलोकोकस कैपिटिस नामक नए बैक्टीरिया स्ट्रेन की खोज किया गया। अंतरिक्ष के लिए विश्व का सबसे हल्का सैटेलाइट कलामसेट का निर्माण करना, प्रक्षेपण सेवा प्रदाता एवं प्रक्षेपण प्रौद्योगिकी में महारत हासिल किया। जैव प्रौद्योगिकी बायोटेक कंपनी हाईमैक्स तकनीकी का विकास किया, जिससे हेपेटाइटिस बी का टीका विकसित हुआ। टाइप टीबीसी नामक टीका टाइफाइड के लिए बनाया गया। चिकित्सा में आईआईटी गुवाहाटी ने जैव कृत्रिम अग्न्याशय बनाया। रोटा वायरस टीका का विकास किया गया। चर्म रोग के लिए डीआरडीओ ने ल्यूकोस्किन का विकास किया। सोहम एक अभिनव नवजात श्रवण स्क्रीनिंग उपकरण बनाया गया। रक्षा क्षेत्र के लिए आर्टिलरी गन जो 48 किलोमीटर की दूरी के लक्ष्य को भेद सकती है, इसका नाम A T A G S advance towed artillery gun system है। साथियों, यहाँ ध्यान रखना आपको इंग्लिश में जब आप वहाँ लिखेंगे, यहाँ मैं केवल समझाने के लिए बता देता हूँ जिससे आपकी जानकारी में आ जाए, लेकिन जब आप आयोग का आंसर लिखेंगे तो उसमें अगर हिंदी माध्यम से हैं तो आप इंग्लिश को भी देवनागरी लिपि में ही लिखेंगे।
नाभिकीय ऊर्जा, बार्क में मिश्रित कार्बाइड ईंधन का प्रयोग, कोलकाता में स्वदेश निर्मित साइक्लोट्रॉन, यानी कि हर क्षेत्र में लगभग लगभग हमने स्वदेशी तकनीकी को प्राप्त कर लिया है और अपने देश में लगभग चीज़ें बनाना प्रारंभ कर दिया है। निष्कर्षता, भारत हालांकि स्वतंत्र देश के रूप में वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आया, परंतु इसने केवल पचहत्तर वर्षों में अपने ज्ञान और क्षमता के बल पर पूरे विश्व में अपनी ताकत का लोहा मनवाया। यह प्रक्रिया नित नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए अनवरत जारी है। आपको ध्यान होगा कि अभी हाल ही में चंद्रयान थ्री भी भेजा गया है, मंगलयान भी भेजा गया। इसमें जो बड़े-बड़े यान हमने भेजे हैं उसमें थोड़ा बहुत सपोर्ट हमने विश्व का लिया है, लेकिन लगभग लगभग चीज़ें हमारी स्थानीय हैं। और जब मेक इन इंडिया चलाया गया, डिजिटल इंडिया चलाया गया और कई प्रकार के ऐसे स्कीम चलाए गए जो टेक्नोलॉजी से संबंधित हैं, लेकिन वह भारत से जुड़े हुए हैं। अभी हाल ही में एक समझौता और किया गया है एलन मस्क के साथ कि अब वो इलेक्ट्रिक कार भी जो बनाएंगे तो हमारे भारत में बनाएंगे, क्योंकि जब विदेशों में से उनका कार आता था तो यदि उनकी कार की कीमत तीस लाख रुपये थी तो यहाँ पे सौ प्रतिशत टैक्स लग के वो साठ लाख की हो जाती थी। सरकार का भी यही मांग था कि आप हमारे यहाँ बनाइए और यहाँ बनाने के बाद में आप यहाँ से निर्यात कीजिए, जिससे हमको भी उसका प्रॉफिट होगा, तो आपकी सस्ती भी हो जाएगी। तो इससे अभी जब वो आएंगे तो यहाँ पर लोगों का काफ़ी कोई स्थानीयता को लाभ होगा, लेकिन वो हमारी देशज नहीं होगी, वो विदेशी कंपनी होगी, लेकिन हमारे यहाँ काम करेगी। कहने का तात्पर्य ये है कि जो हमारे देश की कंपनी हो, देश में बनती हो, स्थानीय स्थिति हो, उसे देशज कहेंगे। लेकिन जो विदेशी यहाँ आएंगे वो यहाँ पे हमारे मैन्युफैक्चरिंग का काम करेंगे तो मेक इन इंडिया का पार्ट तो होंगे, लेकिन वो देशज नहीं होंगे। देशज कब होंगे? जब हमारे यहाँ से बनाए जाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।